विदीशा जिले में हुई दर्दना घटना में सर्चिंग अभियान अब भी जारी है प्रभारी मंत्री विश्वा सारंग से लेकर तमाम आला अधिकारी घटना स्थल पर मौझूद है वरस्क्य ओपरेशन के चलते चौथी बॉडी को निकाल लिया गया है फिलहाल पूरा माहौल गमगेन हैं हर घर से चीक चलाने की आवाजे आ रही है पता दे कि इस घटना में चार लोग के मृत होनी की खबर है अभी भी ग्यारा लोग लापता है इसके अलावा सीएम शिवराज ने म्रतकों के परिजनों को पांच लाख की राशी और घायलों के परिजनों को पचास हजार रुपए देने का आईलान किया है इतना ही नहीं सीएम मंत्राले के सिच्वीशन रूम से घटना की लाइव जानकारी ले रहे हैं इस दोरान ग्रामाती नर्टा मिश्वा समेथ काई वरिष्ट अधिकारी मौजूंद है